बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अंजलि सिंह। आज शाम तक होगा मोदी मंत्रिमंडल का विस्तार। जी हां, सत्रह से बाईस नए चेहरे शामिल हो सकते हैं। सिंधिया को बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, कई पुराने मंत्रियों की छुट्टी होगी। तो आज शाम तक मोदी मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। सत्रह से बाईस नए चेहरे शामिल हो सकते हैं और सिंधिया को बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। काफी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था कि सिंधिया को कोई जगह मिल सकती है, पद मिल सकता है और इंतजार वो खत्म होने वाला है। यानी कि बड़ी जिम्मेदारी Jyotiraditya सिंधिया को मिलने वाली है और आज वो इंतजार खत्म होने वाला है, क्योंकि आज मोदी मन, मोदी परिषद का यानी, यानी कि मोदी मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है। आज शाम तक ये विस्तार हो सकता है। सत्रह से बाईस नए चेहरे शामिल हो सकते हैं, कईयों की छुट्टी हो सकती है, कई इसमें शामिल हो सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी जानकारी दे दें कि कल ही कल ही Jyotiraditya सिंधिया दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। आज शाम तक मोदी मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। सत्रह से बाईस चेहरे इसमें शामिल हो सकते हैं। सिंधिया को बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है और कई पुराने मंत्रियों की छुट्टी भी होगी और आज शाम तक मोदी मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। तो सात से सत्रह से बाईस नए चेहरे शामिल हो सकते हैं। कई पुराने चेहरे ऐसे होंगे जिनको छुट्टी हो सकती है, जिनकी छुट्टी हो सकती है। ये भी जानकारी दे दें कि बहुत से ऐसे मंत्री हैं जिनके पास कई विभाग हैं, जिनके पास कई ऐसे पदभार हैं, तो उनको हटाया जा सकता है, उनके पदभार थोड़े कम किए जा सकते हैं। तो चलिए आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि किसको किसको जगह मिल सकती है। Jyotiraditya सिंधिया, सर्बानंद सोनोवाल, सुशील मोदी। ग्राफिक्स के जरिए समझाने की कोशिश करते हैं कि कौन-कौन से वो नए चेहरे होंगे जिनको जगह मिल सकती है। Jyotiraditya सिंधिया, सर्बानंद सोनोवाल, सुशील मोदी, भूपेंद्र यादव, विनय और अनुप्रिया पटेल, वरुण गांधी, दिलीप घोष, बैजय और बैजयंत पांडा, मीनाक्षी लेखी, जयंत जायसवाल और जमयांग, उसके बाद नारायण राणे, प्रवीण निषाद, पशुपति पारस, आरसीपी सिंह, ये नए नाम हैं जिनको जगह मिल सकती है। और उनके अलावा कई ऐसे नए चेहरे हैं जिनको भी जगह मिल सकती है। भोपाल से सीधा राकेश चतुर्वेदी का रुख करते हैं, हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। राकेश, भोपाल में भी हलचल अब देखने को मिल रही होगी क्योंकि काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि Jyotiraditya सिंधिया को जगह मिले, वो इंतजार अब खत्म होने वाला है। क्या जानकारी, क्या अपडेट?
देखिए, बिल्कुल Madhya Pradesh के खाते से बात करें तो राज्यसभा सांसद Jyotiraditya सिंधिया का मंत्री बनना तय है और ये भी तय है जिस तरह से Jyotiraditya सिंधिया की प्रोफाइल रही है। बीजेपी में जो उनका कद दिया गया है, उनके जो नेताओं से संपर्क हैं, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या जेपी नड्डा की बात करें तो Jyotiraditya सिंधिया उनसे सीधी बात होती है। Madhya Pradesh में भी उन्होंने अपने जो तमाम साथी ऐसे जो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे उनको मनमाफिक पद दिलवाया है, मनमाफिक उनको विभाग बंटवाए हैं मंत्रिमंडल में। तो जाहिर तौर पर कह सकते हैं सिंधिया का बड़ा कद है अभी और आ, उनका मंत्री बनना तय माना जा रहा है। और कल जिस तरह से Madhya Pradesh के खाते से मंत्रियों की बात करें तो जो गहलोत मंत्री मंत्री गहलोत थे उनको हटाकर उनको राज्यपाल बना दिया गया है। यानी सीधे तौर पर कह सकते हैं कि Madhya Pradesh के खाते की बात करें तो एक जो पद है सीधे तौर पर खाली कर दिया गया है।
हम्म
देखिए, Jyotiraditya सिंधिया का मंत्री बनना बिल्कुल तय है, माना जा रहा है, उनका विभाग भी बड़ा होगा। लेकिन फिलहाल बात करें प्रदेश के खाते से और भी नाम चर्चाओं में है। हालांकि ये मंत्री बनेंगे नहीं बनेंगे वो एक बात अलग है, लेकिन चर्चा जो है जारी है, कयास लगाए जा रहे हैं। जो हम स्थानीय अलग अलग क्षेत्रों की बात करें, चाहे जबलपुर रीजन की बात हो, इंदौर रीजन की बात हो, तो चर्चा जोरों पर है, जिसमें कैलाश विजयवर्गीय का नाम शामिल है। हम जो जबलपुर से क्षेत्र से सांसद की बात करें, राकेश सिंह जो कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रहे और लोकसभा में अभी मुख्य सचेतक की भूमिका में हैं। लेकिन ये आ, इनकी लोकेशन की बात करें तो फिलहाल इनको दिल्ली से कोई आमंत्रण नहीं मिला है, लेकिन चर्चा है।
हम्म
इधर हम सिंधिया की बात करें तो सिंधिया समर्थक हैं, उनके सीधे तौर पर हम जब हमने कई लोगों से चर्चा की तो आ, सीधे तौर पर इसको कबूल नहीं कर रहा, लेकिन हाँ ये बात जरूर कह रहे हैं कि सिंधिया को जो पद मिलना चाहिए था वो अब उनको मिलने जा रहा है, जो जिम्मेदारी मिलेंगी उनका वो निर्वहन करेंगे। लेकिन ये हम साफ तौर पर कह सकते हैं कि ना सिर्फ Jyotiraditya सिंधिया जो मोदी मंत्रिमंडल है उसमें सदस्य बनने जा रहे हैं, बल्कि उनको बड़ा विभाग भी मिल सकता है। देखिए, Madhya Pradesh में बात करें तो नरेंद्र सिंह तोमर हैं, हम कह सकते हैं कि उनके पास दो बड़े विभाग हैं, पंचायत विभाग है, कृषि विभाग है, ऐसे कई मंत्री हैं मोदी कैबिनेट में जिनके पास एक से अधिक विभाग हैं।
हम्म
तो ऐसे में जब नए सदस्य आएंगे तो जाहिर तौर पर है जो अतिरिक्त विभाग हैं, जो एक से अधिक विभाग हैं, उनके बीच भी बंटवारा हो सकता है।
हम्म
लेकिन हाँ, इतना जरूर है कि जो सिंधिया मंत्री बनाने के बाद उनको बड़ा।
बिल्कुल, यानी कि कई ऐसे मंत्री हैं जिनका पदभार थोड़ा कम किया जा सकता है और नए लोगों को मौका दिया जा सकता है। आप राकेश हमारे साथ बने रहिए और दिल्ली से कुंदन सिंह भी हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। कुंदन, दिल्ली में कैसी हलचल देखने को मिल रही है? दिल्ली में अभी फिलहाल कैसी तस्वीर आप देख पा रहे हैं?
बिल्कुल, दो साल के लंबे इंतजार के बाद ये पहली बार मोदी टू के सरकार का बड़ा कैबिनेट एक्सपेंशन है और ये माना जा रहा है कि कई अप्रत्याशित चेहरे और कई जिस तरीके से जिन चेहरों पे दाव लगाया जा रहा है, जैसे Jyotiraditya सिंधिया की बात कर ले Madhya Pradesh से, वो होगा और दो स्तर से रिसफल होगा। जिन मंत्रालय के पास, जिन मंत्रियों के पास बड़े मंत्रालय हैं उनका कुछ बोझ हल्का किया जाएगा और नए लोगों को आ, वो किया जाएगा। लेकिन एक थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे दूं, हालांकि ये कंफर्म नहीं है, लेकिन जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि जिस तरीके से मशहूर अदाकारा दिलीप कुमार की आज मौत हुई है, हो सकता है कि कार्यक्रम में थोड़ा बदलाव हो सकता है।
जी।
ये बहुत बड़ी जानकारी है, लेकिन इसको लेके अभी पुख्ता नहीं है कि जिस तरीके से अमूमन होता है कि जिस दिन शाम या जिस दिन भी ये तय किया जाता है कि जो कैबिनेट का रिसफल होगा उसमें अगर राष्ट्रपति भवन में होगा तो वो कौन से हॉल में होगा, कितने गेस्ट होंगे, कितने परिजन होंगे और कितने लोगों की सूची साझा कर दी जाती है।
हम्म।
जो हमारे सोर्सेज बता रहे हैं कि अभी भी कुछ स्थिति स्पष्ट नहीं है। एक टेंटेटिव तैयार होने के लिए बोला जरूर गया था कल आ, कल राष्ट्रपति भवन को आज शाम छः बजे के लिए, लेकिन अभी तक जो हो जाना चाहिए। आ, और जहां तक दूसरा सवाल है कि जिन मंत्रियों को आज शपथ लेना है उसमें दो तरह से लोगों को फ़ोन किया जा रहा था, यूं कहें कि तीन तरह से फ़ोन किया जा रहा था। जो पार्टी के संगठन महामंत्री हैं बीएल संतोष, वो बीजेपी के नेताओं को फ़ोन करके के करके बता रहे हैं।
जी।
वहीं अमित शाह जो पार्टनर है, पार्टनर यानी एनडीए के दूसरे सहयोगी दल है, उनको बता रहे हैं। और वहीं जेपी नड्डा जिन मंत्रियों को ड्रॉप किया जा सकता है और ड्रॉप करने के बाद उनको पार्टी संगठन के तौर पे या पार्टी किसी और एजेंडे पे उनको लेके आएगी, उसकी सूचना जेपी नड्डा दे रहे हैं।
हम्म।
तो मुझे लग रहा है कि एक थोड़ा सा पेच बिहार में फंसा हुआ है, क्योंकि बिहार के जो एनडीए के दो घटक दल है उसमें जो जेडीयू है, जो सबसे महत्वपूर्ण घटक दल है, वो उसकी जो मांग रही है वो अनुपात के मुताबिक ज़्यादा है।
हम्म।
और वहीं जो एलजेपी के एक अलग फ्रैक्शन से जो पशुपतिनाथ पारस को मंत्री बनाया जा रहा है उसको लेके चिराग को आपत्ति है और चिराग ने कहा कि इस मामले में कोर्ट जा सकते हैं। तो सरकार को लगता है, जो पार्टी के लोग उनको लगता है कि अगर इस तरीके से चीज़ें हुई तो फजीहत होगी, इसलिए वो सॉल्यूशंस को सॉर्ट कर दिया जाए।
हम्म।
और हो सकता है कि एक भी फार्मूला चल रहा है कि पशुपतिनाथ पारस को जेडीयू के कोटे से मंत्री बना दिया जाए। सो कुल मिलाकर कई पेच करीब करीब चीजें स्पष्ट हो चुकी है, लेकिन आप ये कहें कि अंतिम औपचारिकताएं बाकी है और वो औपचारिकताएं जब एक बार कंफर्म हो जाएगी तो अंतिम मुहर लग जाएगा और जो नया कैबिनेट के स्वरूप के लिए शपथ ग्रहण समारोह होगा वो चल जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
सो तैयारी बिल्कुल है, लेकिन हो सकता है कि आज अगर टल जाए या फिर पोस्टपोन्ड हो जाए, हम इसे टलना नहीं कहेंगे, पोस्टपोन्ड कहेंगे।
हम्म।
हो सकता है कि छः का वक्त रात तक हो जाए या फिर कल सुबह चला जाए, तो अभी वो चीज़ें कंफर्म नहीं है, लेकिन News24 आपको बहुत जल्द ये बता देगा कि आखिर क्या हुआ कैबिनेट रिसफल को लेके।
बिल्कुल। बिल्कुल कुंदन सिंह, आप नजर बनाए रखिएगा। बहुत शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए।
दिल्ली से ये सूचना है।
और भोपाल से भी राकेश चतुर्वेदी हमारे साथ जुड़े हुए थे, बहुत शुक्रिया राकेश आपका भी।